जय सिया राम। हम सेट फाइव के part वन में जो इसके चार के ढह तक कर चुके हैं 2023 का सेट फाइव, और उसका क जो है कटा हुआ है, पाँच का क और पाँच का ख का एक क्वेश्चन है कि चित्र में जो तार है ए बी, चित्र आपको आगे अभी दिखाऊंगा, उसका जो प्रतिरोध है वो बारह हज़ार ओम है, ठीक है, तथा उसके सिरों के बीच 220 वोल्ट का विभवांतर लगाया हुआ है, ठीक है। वोल्ट मीटर वी का प्रतिरोध जो है वो छः हज़ार ओम है। तार पर बिंदु सी बिंदु ए से उसकी एक चौथाई दूरी पर है। वोल्ट मीटर का पाठ्यांक क्या है? अब एक बार हम जरा चित्र देख ले तो ये चित्र है, ये बिंदु जो ए सी, ए सी की जो दूरी है वो ए बी की क्या है, एक चौथाई, इसका पूरे का प्रतिरोध जो है बारह हज़ार ओम है, इस वोल्ट मीटर का प्रतिरोध छः हज़ार ओम है, ठीक है जी। अब देखो हमें इस वोल्ट मीटर का पाठ्यांक निकालना है। हम्म ऊपर ऊपर गलत हो गया शायद, ओके। हम कहेंगे कि भाई ए बी का प्रतिरोध कितना है, ए बी का, ए बी का प्रतिरोध है बारह हजार ओम ओम, और जो ए सी है वो एक चौथाई है ए बी की, तो ए सी का प्रतिरोध कितना हो जाएगा, ए सी का प्रतिरोध हो जाएगा बारह हजार का एक चौथाई, यानी कि कितना हो जाएगा, तीन हजार ओम हो जाएगा, ठीक है। अब जो ये जो तीन हजार ओम का प्रतिरोध है यहाँ से यहाँ तक कितना हो गया, तीन हजार ओम का होगा। ये वोल्ट मीटर के साथ जो है वो समांतर क्रम में जुड़ा है और वोल्ट मीटर का प्रतिरोध है छह हजार ओम, ठीक है। ऐसे लिख लेते हैं इसको आर ए सी, है नहीं, और वोल्ट मीटर का प्रतिरोध आर वी लिख देता हूँ मैं, वो कितना है, छः हजार ओम है, और ये दोनों क्या है, समांतर क्रम में है, ठीक है। चूंकि आर ए सी व आर वी समांतर क्रम में जुड़े हैं, समांतर क्रम में जुड़े हैं। आपको पता है समांतर क्रम में अगर मैं छः हज़ार को और तीन हज़ार को जोड़ूंगा कितना होगा, आप जोड़ के देखो, ठीक है। जब भी छः और तीन को समांतर क्रम में जोड़ते हैं ना तो उनका तुल्य दो आता है, पता क्यों, क्योंकि छः तीन अट्ठारह और छः तीन जोड़ेंगे नौ, अट्ठारह बटे नौ दो होता है। फॉर्मूला देखो, समांतर क्रम में जोड़ने का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए इसके लिए, ठीक है। नहीं पता तो कमेंट में पूछ लो मेरे से, मैं बता दूंगा। तो इनका जो तुल्य प्रतिरोध होगा, इसीलिए इनका तुल्य प्रतिरोध कितना हो जाएगा, तुल्य प्रतिरोध होगा कितना जी भाई, 2000 ओम हो जाएगा इनका तुल्य प्रतिरोध, 6000 का और 3000 का, ठीक है। जोड़ के देखो समांतर क्रम में यही आएगा। अब देखो यहाँ से यहाँ तक ए सी से ए से सी तक तुल्य प्रतिरोध कितना होगा, 2000 ओम, और जो ये टोटल ए बी का जो था वो था 12000 ओम, तो इधर इतना बचा था बी सी का 9000 ओम, तो 9000 ओम और 2000 ओम ये क्या हो जाएगा, 11000 ओम हो जाएगा, ठीक है। तो हम ऐसे लिख सकते हैं कि बी सी का प्रतिरोध होगा 9000 ओम, या ऐसे लिख दो ए बी के मध्य कुल प्रतिरोध, कुल प्रतिरोध कितना हो जाएगा, 2000 ओम प्लस 9000 ओम, और ये 9000 ओम क्या है, ये 9000 ओम है बी सी का प्रतिरोध, भाई बी सी है ना वो, हाँ ये बी से सी तक, क्योंकि ए सी का तो 3 हो गया, 9 इसका होगा तभी तो टोटल 12 होगा ना, तो वो बी सी का प्रतिरोध हो गया, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 11000 ओम, ये हो गया। अब जो हमें धारा निकालनी है, धारा निकाल लेंगे, चलो। तो धारा कैसे निकाल लेंगे, धारा आई बराबर क्या हो जाएगा, 220 वोल्ट है, 220 वोल्ट और बटे 11000 ओम प्रतिरोध हो गया, ठीक है। तो इससे इसको काटेंगे, कितना आएगा, 22 पंजे होता है 110, तो धारा आ जाएगी एक बटा पचास एम्पियर, ये आ जाएगी धारा, ठीक है। अब जो है मुझे वोल्ट मीटर का पाठ्यांक निकालना है। देखो वोल्ट मीटर क्या लिखा, किसके मध्य लगा है, वोल्ट मीटर ए से सी के मध्य लगा है, तो इसका पाठ्यांक क्या होगा, इसमें जो धारा बह रही है इंटू जो ए सी का प्रतिरोध है, ठीक है। तो वोल्ट मीटर का पाठ्यांक क्या होगा, वोल्ट मीटर एसी का नहीं, एसी के मध्य तुल्य प्रतिरोध जो आया था मेरा 2000 ओम, इसको आर इक्विवेलेंट लिख लेता हूँ मैं, आर इक्विवेलेंट वो भी किसके मध्य, एसी के मध्य, ठीक है। तो वोल्ट मीटर का पाठ्यांक कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 2000 ओम इंटू एक बटा पचास एम्पियर, ठीक है। और एम्पियर गुणा ओम के क्या बन जाएगा, वोल्ट बन जाएगा, तो इससे तो जीरो कटी और जो है 5 से 200 कट के कितना आ जाएगा, 40 वोल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो जो है कितना पाठ्यांक है वोल्ट मीटर का, 40 वोल्ट है। ओके, पूरा देख लो एक बार दोबारा क्या क्या करा।
हम्म। अब क्या अगला अगला कह रहा है कि एम्पियर के नियम की सहायता से, अच्छा एम्पियर का नियम की सहायता लेनी है और लंबे सीधे धारावाही चालक के कारण किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र व्युत्पन्न कीजिए। एक्चुअली पीछे हम इस सेट पांचवें से पहले चार सेट कर चुके हैं, उनमें शायद एक से दो बार तो हम इसको व्युत्पन्न कर चुके हैं। तो अभी फिलहाल ना मैं इसको बहुत शॉर्ट में करूँगा, वैसे तो करना भी नहीं चाहिए क्योंकि कर चुके हैं, पर शॉर्ट में कर देते हैं। चलो, ये ऐसे करंट जा रहा है, मान लिया आई करंट जा रहा है, और मैं एक परिपथ बनाऊंगा इसके ऐसे जो जिसके अंदर से ये होके जाएगा, ठीक है, किस कितने का आर त्रिज्या का, ये पूरा वृत्त है, ऐसे आ रहा है, ये वृत्त ऐसे है और ये ऐसे है, तार ऐसे जा रहा है, ठीक है, आर त्रिज्या का। और इसमें क्या होगा, जो जहाँ भी मैं डी एल की दिशा लूँगा ना, तो जो भी डी एल की दिशा होगी वही किसकी दिशा होगी, मैग्नेटिक फील्ड की दिशा होगी, ठीक है। सेम टू सेम दिशा किसकी होगी, डी बी की होगी, यानी इनके बीच में कोण जीरो डिग्री बनेगा, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र जो होगा बी लिख लेते हैं इसको, क्योंकि आर दूरी पे हर जगह तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र कांस्टेंट रहेगा। और हमें पता है एम्पियर का परिपथीय नियम क्या होता है, integration B dot D L बराबर म्यू नोट आई, ठीक है। और ये क्या बन जाएगा, क्योंकि इनके बीच में कोण कितना जीरो डिग्री का होगा, तो B D L cos zero degree का मान वन होता है बराबर म्यू नोट आई। बी जो है एज ए कांस्टेंट कॉमन लूँगा, इंटीग्रेशन डी एल बराबर म्यू नोट आई, ठीक है। और इंटीग्रेशन डी एल की वैल्यू क्या हो जाएगी, पूरे वृत्त की परिधि यानी टू पाई आर बराबर म्यू नोट आई, ठीक है, और बी बराबर म्यू नोट आई बटा टू पाई आर. लेकिन प्लीज़ नोट माई बात <laughs> कि आपको पेपर में ऐसे नहीं करना है, ठीक है। पेपर में आपको पूरा अच्छे से लिखना पड़ेगा कि मान लिया हाँ एक तार है और जो है उस तार में आई धारा बह रही है और इस चीज़ के कारण हमें आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, हम इसके लिए एक परिपथ लेते हैं, आर त्रिज्या का एक वृत्त बनाते हैं, ठीक है। अब जो है बाकी चीज़ें एम्पियर के परिपथीय नियम से ये बी डॉट डी एल ये ऐसे ऐसे अच्छे से लिखना है, ठीक है। तो वो या तो आप हमारी वीडियो में होगा नहीं, या फिर बुक वगैरह से देख सकते हो, ठीक है। वो इतना मुश्किल काम नहीं है मेरे हिसाब से। अब अगला क्वेश्चन क्या है, देखेंगे ध्यान से इसको। ये कह रहा है कि भाई देखो ये आपको चित्र दिख रहा है, हमने कहा हाँ दिख रहा है। कह रहा है कि एक पारदर्शी गुटके स्लैब, ये जो कांच है इसमें जो है आपतित प्रकाश किरण डाली मैंने 45 डिग्री कोण में, मैं कहा जी ठीक है। और गुटके के पदार्थ का न्यूनतम अपवर्तनांक एन का मान ज्ञात करना है, जिससे कि जब जो प्रकाश है ये कभी पृष्ठ ऐसे आके बीसी पे पड़ेगा तो क्या होना चाहिए, इसका पूर्ण आंतरिक परावर्तन होना चाहिए, मतलब ये बाहर ना जाए, ठीक है, इसका पूर्ण आंतरिक परावर्तन होना चाहिए, ठीक है।
तो न्यूनतम के लिए हम मान लेते हैं कि ये जो है इसका क्रांतिक कोण पे पहुँचे तो वो न्यूनतम हो जाएगा, कि मिनिमम उतना तो होना ही चाहिए, उससे हल्का ज़्यादा हुआ तो क्या होगा, वो हो जाएगा। तो हम मिनिमम उतना ले लेंगे। क्रांतिक कोण पे क्या होता है ये प्रकार, देखो मैं कॉपी पे बनाता हूँ इस चित्र को। हम्म ये देखो, ये A B C D, A B और सी डी, ये जो है यहाँ से ये प्रकाश डल रहा है ऐसे, और ये पृष्ठ पे क्या है, लंब है, ठीक है। और कोण कितना हमारा, 45 डिग्री का कोण है, 45 डिग्री का, ठीक है। ये आपतित प्रकाश की किरण है। हमने कहा कि ये ऐसे सीधी जाएगी, ठीक है जी, ऐसे इसको सीधी लेके जा रहे हैं। अरे आ जा यार, आ जा। थोड़ा सा इसको ऐसे ना मान लो, ये थोड़ा सा नीचे तक है मानने के लिए, ओके, ठीक है, क्योंकि इसको पृष्ठ बीसी से क्या है, टकराना है, तो ऐसे है मान लिया, ठीक है। यार ये लाइन नहीं ड्रॉ करनी चाहिए थी, ये वाली डिस्टर्ब करेगी, कोई बात नहीं। ये ऐसे प्रकाश की किरण है, ठीक है। अब देखो ये जो है पृष्ठ पे लंब है तो, ठीक है, ऐसे, तो ये मान लिया प्रकाश की किरण यहाँ पे टकरा रही है। अरे एक सेकंड, चित्र अच्छा ड्रॉ नहीं होगा क्योंकि भाई इसका तो अपवर्तन भी करना है ना, तो इसको दोबारा ही ड्रॉ करते हैं अच्छे से। ये ऐसे ये ड्रॉ कर लिया मैंने, ये प्रकाश किरण आई ऐसे, ठीक है, ये लंब है, ठीक है। और देखो ये सघन माध्यम होना चाहिए, तभी जो है इसका बाहर का माध्यम जो है विरल होना चाहिए, तभी क्या हो सकता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो सकता है। तो क्या होनी चाहिए, ये अभिलंब की तरफ को थोड़ी झुकेगी, है नहीं। ये बाहर कोण है 45 डिग्री का आपतन कोण, और ये इस कोण को बोल देते हैं हम आर, ओके. और ये प्रकाश किरण इधर आ रही है ऐसे सीधी चल के इस पृष्ठ से टकराई, ठीक है। अब देखो अगर मेरे को ये इधर इस पृष्ठ पे मैं ऐसे लंब डाल दिया, ये लंब डाल दिया ऐसे इस पृष्ठ पे, ये लंब डाल दिया, ठीक है, ये पृष्ठ पे लंब है और ये क्या इस पृष्ठ के लिए आपतित प्रकाश की किरण है। क्लैरिटी में दिखना है यार, हम्म, ये आपतित प्रकाश की किरण है। ये जो होगा ये इस बाहर जो प्रकाश निकलना चाहता है उसके लिए ये आपतन कोण होगा, ठीक है। हम क्या चाहते हैं प्रकाश पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो, लेकिन एन का न्यूनतम मान चाहते हैं कि कम से कम, कम से कम क्या हो, ये जो है कम से कम आर का मान 90 डिग्री तो होना ही चाहिए, ठीक है, न्यूनतम के लिए, ठीक है। यानी जो मेरा ये आई बने, जो ये वाला आपतन कोण है, इसको मैं आई बोलता हूँ, ये क्या होना चाहिए, ये क्रांतिक कोण होना चाहिए, ठीक है। क्या होना चाहिए, क्रांतिक कोण, क्रिटिकल एंगल होना चाहिए, ठीक है। अब देखो ये तो ऐसे लंब है और ये भी लंब है, तो ये कोण तो कितना होगा, ये कोण तो 90 डिग्री होगा, और ये एंगल है आर, तो ये एंगल कितना आएगा, ये एंगल एक्चुअली ये आएगा नब्बे माइनस आर, ये एंगल कितना आएगा 90 डिग्री माइनस आर, ये एंगल ये आएगा, ठीक है। और ये जो बाहर का तो एंगल है ये तो 90 डिग्री है ही, ठीक है। हम तो एक्चुअली तो हम यही चाहते हैं कि ये पूर्णांतरिक परावर्तन हो, पर मिनिमम के लिए हम मान लेते हैं कि ये जो है ऐसे इस परत से लगते हुए जा रहा है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हम यहाँ पर इस पे स्नेल का नियम लगाएँगे, स्नेल का नियम लगाएँगे क्या होगा, साइन आई, साइन आई की जगह क्या पैंतालीस डिग्री, यानी साइन पैंतालीस degree upon sine R, sine I बराबर बटे साइन आर बराबर क्या होगा, अपवर्तनांक होगा एन, ठीक है। साइन आई बटे साइन आर बराबर एन। तो क्या होगा, साइन मैं लिख सकता हूँ साइन पैंतालीस डिग्री फोर्टी फाइव डिग्री बराबर ये इधर चला जाएगा एन साइन आर, है ना। और इसकी वैल्यू कितनी है, इसकी वैल्यू होती है one by root two, one by root two बराबर एन साइन आर. इसको तो इस समीकरण को तो यहीं छोड़ देते हैं। अब जो है एक बोल दो चाहे तो, इसको अब इस पृष्ठ पे लगाएँगे, प्रकाश जो है यहाँ से यहाँ ऐसे गया, तो आंतरिक कोण क्या है, ये साइन, ये कोण क्या है नाइन्टी माइनस आर है, है ना, नाइन्टी माइनस आर, नाइन्टी माइनस आर, बताया ना इस आई की वैल्यू ये आर है, ये नाइन्टी है तो ये नाइन्टी माइनस आर है। और बटे आपतन को ये जो बाहर निकल रहा है ये तो कितना है नब्बे डिग्री है, ठीक है। और एन जो है इस अपवर्तनांक था इसका कांच के स्लैब का, तो बाहर वायु या जो भी होगा उसका अपवर्तनांक इसके सापेक्ष क्या हो जाएगा, एक बटा एन हो जाएगा, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक बटा एन। ये पता होना चाहिए, अगर किसी एक माध्यम का दूसरे माध्यम के सापेक्ष अपवर्तनांक एन है तो दूसरे का क्या हो जाएगा, एक बटा एन हो जाएगा। अब देखो साइन नब्बे माइनस आर, ये तो क्या बन जाएगा, ये हो जाएगा cos R upon sine ninety degree की वैल्यू होती है वन, वन बराबर वन बाई एन। तो यहाँ से एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, एन की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से, या एन की मल्टीप्लाई कर दो इधर तो ये हो जाएगा एन कोस आर बराबर है वन। अब देखो एन साइन आर कितना था, एन साइन आर था वन बाई रूट टू, और एन कोस आर कितना आ गया, ये आ गया वन। अब इन दोनों इक्वेशन को स्क्वायर करके जोड़ देता हूँ मैं, ठीक है। तो कैसे करूँगा मैं, एन स्क्वायर, इसको समीकरण दो बोल देते हैं, और क्या करेंगे समीकरण एक व दो को वर्ग करके, वर्ग करके जोड़ने पर, जोड़ने पर, ठीक है। तो इसको इस वर्क करके जोड़ेंगे क्या हो जाएगा, N square sine square R, ये क्या हो जाएगा plus N square cos square R बराबर इसका स्क्वायर करेंगे तो वन बाई टू और इसका स्क्वायर करेंगे तो वन, ठीक है। तो क्या हो जाएगा ये एन स्क्वायर तो कॉमन आ जाएगा, sine square R plus cos square R बन जाएगा, वो हो जाएगा one, sine square R plus cos square R बराबर one plus one by two, ये कितना बन जाएगा, ये हो जाएगा थ्री बाई टू। ये क्या होगा, sine square R plus cos square one हो गया, तो एन स्क्वायर बराबर थ्री बाई टू और एन बराबर हो जाएगा रूट में थ्री बाई टू। ये हो गया अपवर्तनांक एन का मान, न्यूनतम मान है भैया, न्यूनतम। इसमें तो क्या होगा, इसमें तो प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा भी नहीं, ठीक है। इसमें तो ये क्या होगा, ये निकलेगा ऐसे, तो आ एन एक्चुअली में इन वास्तविकता में एन जो है बड़ा होना चाहिए रूट थ्री बाई टू से। ओके, अब अगला क्वेश्चन क्या रखा है, एक्चुअली हमने ना इस वाले क्वेश्चन की अलग से वीडियो भी बना रखी है और आपको ना साफ दिख जाएगा क्योंकि उसके थंबनेल पे ही मैंने ये चित्र लगा रखा है। लेकिन करूँ दोबारा ना करूँ, चलो कर ही लेते हैं। दस सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या का कांच है, उसका अपवर्तनांक है तीन बाई टू, उसके दो द्वि अवतल लेंस है, एक ये है और दूसरा ये है, है नहीं, ये दो है, अरे है ना, हाँ है, संपर्क में रखे हैं और दोनों लेंसों के बीच जल भरा है जिसका अपवर्तनांक ये है चार बाई तीन। तो संयुक्त लेंस की क्षमता एवं प्रकृति ज्ञात करो। देखो जब दोनों समान होते हैं ना द्वि लेंस, तो उनके लिए लेंस मेकर फॉर्मूला पढ़ा है आपने। लेंस मेकर फॉर्मूला क्या होता है, वन बाई एफ बराबर mu minus one, one upon R one minus one by R two, ठीक है। ये तो होता है लेंस मेकर फॉर्मूला, है ना। और जब दोनों लेंस समान वक्रता त्रिज्या के हो, यानी समावतल लेंस के लिए आर वन हो जाती है माइनस आर और are to हो जाती है आर, है नहीं, क्योंकि एक निगेटिव है, ये पहले वाली जो है निगेटिव की साइड है और दूसरे वाली पॉजिटिव साइड है। तो क्या हो जाएगा फॉर्मूला, एक बटा एफ बराबर म्यू माइनस वन, एक बटा आर, एक बटा R minus two upon R, ये हो जाएगा, है जी। और म्यू कितना है, म्यू है तीन बटा दो, तीन बटा दो माइनस एक, एक बटा एफ, ये क्या है माइनस के दो क्या निकालना क्या है? संयुक्त लेंस की क्षमता एवं प्रकृति। ओके, वो बटे आर की वैल्यू कितनी है? दस सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या ना, तो दस है, दस। तो देखो तीन बटा दो में से एक जगह कितना बचेगा यहाँ, इधर इसमें वन बाई टू बचेगा और इस टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो एक्चुअली में वन बाई एफ कितना आ जाएगा इसका, माइनस के एक बटा दस आ गया, है नहीं, किस चीज़ में, सेंटीमीटर में। हम्म, एक बटा एफ को ही क्या बोलते हैं हम, पी बोलते हैं ना, हाँ बोलते तो हैं, लेकिन फोकस दूरी जो है, चलो यानी पी बराबर कितना आ गया, एक बटा दो से दो कटेगा, सेंटीमीटर में है, पर ये होना चाहिए था मीटर में, है ना। पी बराबर एक बटा एफ होता है, यानी देखो यहाँ से एफ कितनी आएगी, सीधी सीधी सी बात है, एफ बराबर आ जाएगा यहाँ से दस सेंटीमीटर, है ना, और अगर ये सेंटीमीटर में है तो पी बराबर होता है सौ बटा एफ, ठीक है, जब एफ सेंटीमीटर में हो तो सौ बटा माइनस के दस, यानी क्षमता हो जाएगी इसकी माइनस के दस डायोप्टर, ठीक है, ये होगी क्षमता। सिमिलरली दूसरा लेंस भी सेम है, तो दोनों अवतल लेंसों की कुल क्षमता, कुल क्षमता कितनी हो जाएगी, दोनों जो माइनस दस माइनस दस होगी, माइनस दस डायोप्टर माइनस दस डायोप्टर, यानी कि माइनस के बीस डायोप्टर, ये हो जाएगी दोनों की मिला के क्षमता, है जी। अब क्या है, अब उत्तल वाले की है, तो सेम फॉर्मूला लगाएंगे, एक बटा एफ बराबर लिख ले उत्तल लेंस के लिए, एक बटा एफ बराबर म्यू की जगह चार बटा तीन लिख देता हूँ सीधा, चार माइनस वन, और यहाँ क्या बन जाएगा, दो बटा आर बन जाएगा, आर उसकी भी दस ही है क्योंकि उनके बीच में ही बना है ना वो दस, तो इसकी एक बटा एफ कितना आ जाएगी, चार बटा तीन में से एक गया तो एक बटा तीन गुणा दो बटा दस, तो दो से ये दस कट के पाँच आ गया, इसकी एफ कितनी, एक बटा एफ कितनी आ गई, एक बटा पंद्रह सेंटीमीटर है में है ये, तो एफ कितनी फोकस दूरी आ जाएगी पंद्रह सेंटीमीटर, और क्षमता हो जाएगी इसकी सौ बटा पंद्रह, सौ बटा पंद्रह यानी कि पाँच से काट दूँ तो बीस बटा तीन डायोप्टर। तो कुल क्षमता कितनी हो जाएगी तीनों की, कुल क्षमता होगी माइनस के बीस और प्लस के बीस बटा तीन, यानी कि माइनस साठ प्लस बीस माइनस के चालीस बटा तीन डायोप्टर, ये होगी कुल क्षमता। और प्रकृति क्या होगी इसकी, क्योंकि माइनस की क्षमता है तो प्रकृति होगी अवतल। देखो भाई नीचे का तो दिखाई नहीं, क्षमता माइनस के चालीस बटा तीन डायोप्टर इन दोनों को जोड़ के, और प्रकृति होगी अवतल प्रकृति होगी इसकी, ठीक है जी।
अब देखो अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि प्रकाश का विवर्तन क्या है, और ये जो भी था ये तो सिलेबस में से कटा हुआ है, स्टार लगा हुआ है ना। तो प्रकाश का विवर्तन क्या होता है, देखो अगर प्रकाश के मार्ग में एक बहुत पतली वस्तु आ जाए जिसका आकार प्रकाश की तरंग दैर्घ्य के तुल्य हो, मतलब उसका लगभग उतने ही आकार हो, तो प्रकाश जो है वो उसके किनारों पे मुड़ जाता है, ठीक है ना। ऐसे जा रहा है जूम, ऐसे मुड़ के चला जाए, बहुत पतला है ना, ऐसे प्रकाश आ रहा है जूम जूम ऐसे टकरा के वापस नहीं, ऐसे मुड़ के चला गया। तो इस घटना को क्या होता है, उसके किनारों पे से जो प्रकाश का मुड़ना होता है, इस घटना को प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। और जो मैंने परिभाषा बोली है इससे बेहतरीन परिभाषा आपको बुक में मिलेगी, है ना। तो बुक में देखो बेटा, मजा आ जाएगा तुम्हें, क्योंकि मुझे तो बहुत दिन हो गए देखो भी डेफिनेशन इसकी, बहुत दिन तो नहीं होंगे पर हाँ कुछ तो दिन होंगे। अगला क्या है, ये कह रहा भाई कि यंग के द्विस्लिट प्रयोग में दो तरंग दैर्घ्य है, एक 6000 एंगस्ट्रॉम और एक 5000 एंगस्ट्रॉम के प्रकाश को प्रयुक्त किया जाता है। स्लिटों के बीच की दूरी एक मिलीमीटर है और स्लिटों व पर्दों के बीच की दूरी एक मीटर है। ये होता है बड़ा डी, ये होता है छोटा डी, ठीक है, फॉर्मूले में। और 6000 एंगस्ट्रॉम के लिए केंद्रीय उच्चिष्ट में द्वितीय अदीप्त फ्रिंज की दूरी, द्वितीय अदीप्त फ्रिंज की दूरी निकालनी है। तो अदीप्त वाले का फॉर्मूला बताओ मेरे को क्या है भाई, अदीप्त वाले का फॉर्मूला, ठीक है। देखो अगर एन वी अदीप्त निकालनी है भाई, वो हो जाएगा two N minus one by two और डी लैम्डा बाई डी, ठीक है। ये है डी बड़ा वाला एक मीटर है और ये डी एक मिलीमीटर है। तो इस क्वेश्चन में एन बराबर है हमारा दो, दूसरी अदीप्त निकालनी है ना, डी बराबर है एक मीटर, लैम्डा का मान है छः हज़ार एंगस्ट्रांग, एंगस्ट्रांग होता है दस की पावर माइनस दस मीटर, तो ये बन जाएगा छः गुणा दस की पावर माइनस के सात मीटर, और डी है एक मिलीमीटर, एक मिलीमीटर में होते हैं दस की पावर माइनस के तीन मीटर। अब ये सब कुछ वैल्यू इसमें रख देंगे तो वाई टू की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास दो दूनी चार में से गया तीन बटा दो गुणा डी की वैल्यू है एक मीटर गुणा लैम्डा है छः गुणा दस की पावर माइनस के सात और बटे डी है दस की पावर माइनस तीन, तो दो से कटेगा तीन और तीन तीन हो जाएगा नौ, और नौ गुणा ये ऊपर जाएगा माइनस तीन तो बचेगा दस की पावर माइनस के चार मीटर, और इसको लिख सकते हैं जीरो पॉइंट नाइन मिलीमीटर, ठीक है।
अब इससे आगे इसने क्या पूछा है, इसने पूछा है पाँच हज़ार एंगस्ट्रांग तरंग दैर्ध्य के लिए पर्दे पर केंद्र से तृतीय दीप्त फ्रिंज की दूरी, दीप्त फ्रिंज की पूछा भैया। तो दीप्त फ्रिंज के लिए फॉर्मूला क्या है, वाई एन बराबर N into D lambda by D, ठीक है, ये है। तो इसमें एन बराबर है तीन और डी वगैरह की वैल्यू सेम ही है, लैम्डा की वैल्यू है पाँच हज़ार एंगस्ट्रांग यानी कि पाँच गुणा दस की पावर माइनस के सात मीटर। तो वाई थ्री आ जाएगा तीन गुणा डी की वैल्यू कितनी थी, एक मीटर गुणा पाँच गुणा दस की पावर माइनस सात और बटे इस डी की वैल्यू है दस की पावर माइनस के तीन। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह गुणा दस की पावर माइनस के चार मीटर यानी one point five millimetre. Okay, अगला कह रहा है कि केंद्रीय फ्रिंज से वह न्यूनतम दूरी जहां पर दोनों तरंग दैर्ध्यों से उत्पन्न दीप्त फ्रिंजें संपाती हो, संपाती हो मतलब एक ही जगह पर मिले, एक ही दूरी पर मिले। तो देखो पहले के लिए दीप्त फ्रिंज क्या बनेगी, एन वन बोल लेते हैं डी और लैम्डा वन और बटा डी, और दूसरे वाले के लिए क्या बनेगी, N two D lambda two बटा D. D by C D से डी बाई डी कैंसिल हो जाएगा। एन वन का हमें मान नहीं पता, एन टू का नहीं पता, लेकिन लैम्डा वन कितना है, ये छः हज़ार एंगस्ट्रांग वाली है, ठीक है, और ये दूसरी क्या है, ये पाँच हज़ार एंगस्ट्रांग वाली है। तो बाकी सब चीज़ें कट जाएगी, ये छः एन वन बराबर है पाँच एन टू के। तो ऐसी दूरी अब जो दोनों के लिए पूर्णांक हो तो एन वन की वैल्यू मैं ले लेता हूँ पाँच, एन टू की वैल्यू ले लूँ छः, दोनों की दोनों सेम आएगी, तीस तीस बन जाएगी यानी दोनों की। तो वो क्या ले सकता हूँ मैं, तो पहले वाले में ले लो एन वन की वैल्यू पाँच ले लो उससे निकाल लो, या दूसरे वाले में एन टू की वैल्यू छः लेके उससे निकाल लो। तो दूरी वो कितनी आ जाएगी, वो दूरी क्या किस चीज़ से रिप्रेजेंट करूँ मैं उस दूरी को, मैं उसको एक्स से रिप्रेजेंट कर देता हूँ, वो दूरी आ जाएगी एन वन की वैल्यू छः ले ले, इसमें पाँच ले लेते हैं, पाँच गुणा डी की वैल्यू एक मीटर, एक मीटर गुणा लैम्डा की वैल्यू जो है वो छः हज़ार एंगस्ट्रांग है, यानी छः गुणा दस की पावर माइनस के सात मीटर, और छोटे डी की वैल्यू दस की पावर माइनस के तीन मीटर। तो ये हो जाएगा छः पंजे तीस गुणा दस की पावर माइनस के चार मीटर, यानी कि तीन गुणा दस की पावर माइनस के तीन मीटर, यानी कि तीन मिलीमीटर। इतनी दूरी पर पहले छः हज़ार एंगस्ट्रांग वाले की पांचवी दीप्त फ्रिंज बनेगी और पाँच हज़ार एंगस्ट्रांग वाले की छठी दीप्त फ्रिंज बनेगी वहाँ पर, ठीक है, तीन मिलीमीटर।
ओके, अब अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि दो तो समांतर धारावाही चालकों के बीच कार्य करने वाले बल के आधार पर एक एम्पियर की परिभाषा दीजिए। एक एम्पियर की परिभाषा देता हूँ आज तो भैया मजा ही आ जाएगा। क्या होती है एक एम्पियर की परिभाषा? देखो, अगर दो तार हो, ठीक है, दो तार हो जिनके बीच में आई धारा बह रही है, कितनी धारा बह रही है? आई धारा, और इनके बीच की दूरी क्या है? एक मीटर है, ठीक है। इनके बीच में क्या है? निर्वात है, यहाँ पे क्या है? सब जगह निर्वात है, निर्वात है। और अगर इनके बीच में आपस में प्रति एक मीटर की लंबाई पर, एक मीटर की लंबाई पर बल जो है वो दो गुणा दस की पावर माइनस के सात न्यूटन का बल लगे तो इनमें जो धारा बह रही है वो एक एम्पियर की धारा होगी, ठीक है। देखो, यदि दो सीधे धारावाही चालकों के बीच की दूरी, बीच की, की इधर लिख रहा है भाई, दूरी कितनी हो? एक मीटर हो, एक मीटर हो, तथा निर्वात में, निर्वात में उनके बीच बल दो गुणा दस के पावर माइनस के सात न्यूटन हो तो उनमें एक एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही है, एक एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही है। ये आई कहाँ से वैल्यू, क्योंकि दो तार अगर जिनमें आई वन और आई टू धारा बह रही हो तो उनके बीच का बल होता है बराबर म्यू नोट बटा two pi I one I two बटे आर इंटू एल, एल मतलब लंबाई उनकी, ठीक है। अगर उनके बीच, यहाँ पर लिखना चाहता प्रति मीटर लंबाई में, ठीक है भाई, इनके बीच के बाद स्टार लगा के यहाँ गया प्रति मीटर लंबाई में भी लिखा है, क्योंकि एल की वैल्यू भी हमें एक मीटर लेनी है। आर बराबर उनके बीच की दूरी भी एक मीटर है, एल बराबर भी एक मीटर है, और आई वन बराबर आई टू बराबर भी अगर एक एम्पियर होगी तो बल कितना आ जाएगा भाई? देखो बल कितना आएगा, म्यू नोट बटा टू पाई बचेगा, बाकी सब तो एक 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 हो गया न्यूटन। और म्यू नोट की वैल्यू होती है चार पाई गुणा दस की पावर माइनस के सात और बटे दो पाई, तो इससे कट के यहाँ दो बचेगा बस, तो दो गुणा दस की पावर माइनस के सात न्यूटन यहाँ से बचा है ये बल, मतलब ये जो परिभाषा आई है वो यहाँ से आई है सब कुछ। वो देख लो। आगे क्या है, आगे कह रहा है कि चित्र में जो है दो समांतर चालकों के बीच कार्य, अच्छा दो समांतर, ये इनमें धारा प्रवाहित हो रही है, ठीक है। तो कह रहा है कि इनके बीच यहाँ जो बिंदु P है, ये इसमें तो 10 एम्पियर की धारा बह रही है, इसके उल्टा इसमें जो है आई धारा बह रही है। तो यहाँ से जो इसका चुंबकीय क्षेत्र, देखो ऐसे अंगूठा करो इसकी डायरेक्शन में और ऐसे उंगलियां ले जाओ, तो यहाँ से तो इसकी वजह से तो चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ होगा और इसकी वजह से बाहर की तरफ, मतलब दोनों के चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे को कैंसिल करेंगे। कह रहा है कि अगर वहाँ चुंबकीय क्षेत्र शून्य हो तो चालक वाई में इसमें धारा 10 एम्पियर है, इसकी धारा बतानी है, इसमें कितनी धारा है, ठीक है। बताते हैं अभी बता देंगे, हल्के में ले रहे हैं। देखो 10 एम्पियर वाले के कारण चुंबकीय क्षेत्र, 10 एम्पियर वाले तार के कारण जो है चुंबकीय क्षेत्र बी वन बोल देते हैं उसको, बी वन, वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा म्यू नोट इंटू दस एम्पियर। देखो फॉर्मूला होता है म्यू नोट आई बटे two pi R, two pi अभी करा था हमने यही फॉर्मूला सीधे। तो दूरी क्या है, इससे दूरी है पाँच सेंटीमीटर भैया, पहले इससे दूरी पाँच है और दूसरे से बढ़ जाएगी पंद्रह, है नहीं, तो इंटू पाँच सेंटीमीटर। बी टू कितना हो जाएगा, बी टू हो जाएगा म्यू नोट आई धारा है बटे दो पाई इंटू पंद्रह सेंटीमीटर। और जो है बी वन में से बी टू घटा के बराबर जीरो कर दो, दोनों एक दूसरे के विपरीत है नहीं, यानी B one minus B two बराबर जीरो। पी पर चुंबकीय क्षेत्र ऐसे लिखें, पी पर चुंबकीय क्षेत्र B one minus B two बराबर जीरो, यानी म्यू नोट बटा टू पाई, ये तो आ जाएगा कॉमन, आ जाएगा नहीं दोनों में से, और ऊपरले वाले में बचेगा दस एम्पियर बटा पाँच सेंटीमीटर, दस एम्पियर बटा पाँच सेंटीमीटर, और दूसरे में क्या बचेगा, दूसरे में बचेगा आई एम्पियर आई बटा पंद्रह सेंटीमीटर। तो ये सेंटीमीटर तो भूल जाओ क्योंकि बाकी सब कुछ कट के तो वहाँ तक तो टेस्ला ही बनना है ना, बराबर जीरो। तो बचेगा क्या, यहाँ बचेगा पाँच में से दस गए तो बचेगा दो, दो माइनस ये तो जीरो में चला जाएगा सारा, आई बटा पंद्रह, आई बटा पंद्रह बराबर जीरो, ठीक है, यानी दो बराबर ये इधर आ जाएगा प्लस में, आई बटा पंद्रह, पंद्रह की इंतर गुणा, यानी आई बराबर कितना हो जाएगा तीस एम्पियर, तीस एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है उसमें, ठीक है, तीस एम्पियर हो गया। अच्छा जी, अब एक क्वेश्चन और कर लेते हैं। ये है ई रहा बाबूजी, यह नाभिक संलयन की प्रक्रिया है भैया, जिसमें चार न्यूट्रॉन हैं और तीन प्रोटॉन हैं और फिर मिलकर लिथियम बनाते हैं थ्री एल आई सेवन। तो कितने मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा उत्पन्न होगी, कह दिया इसने, इसके द्रव्यमान दे दिए और ये भी बता दिया कि भाई एक एम यू का मतलब होता है नौ सौ इकतीस मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इतनी ऊर्जा एक एम यू से बनती है, नहीं? अच्छा भाई ठीक है, समझ गए हम लोग। तो भाई देखो हमको क्या करना है, पहले इनका चार न्यूट्रॉनों को और तीन प्रोटॉनों का द्रव्यमान निकाल लेंगे, यानी प्रोटॉन वाले में तीन की गुणा, न्यूट्रॉन वाले में चार की गुणा, उन दोनों को जोड़ लेंगे और उसमें से इस लिथियम नाभिक के द्रव्यमान को घटा लेंगे, उससे क्या आ जाएगा, मेरी द्रव्यमान क्षति आ जाएगी, कितने एम यू होगी, उसमें नौ सौ इकतीस की गुणा कर देंगे, उतने मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट हमें ऊर्जा मिलेगी, ठीक है। तो पहले क्या करना है, पहले सिंपल से देखो न्यूट्रॉन वाला कितना, इसमें चार की गुणा करनी है, one point zero zero eight six seven, one point zero zero eight six seven करो, इसमें चार की गुणा, चार न्यूट्रॉन है ना, सात चौक अट्ठाईस कैरी दो, छः चौक चौबीस और दो छब्बीस, छब्बीस ही है ना, कैरी दो, आठ चौक बत्तीस, दो चौंतीस है तीन और चार जीरो जीरो और चार एकम चार, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा। दूसरे वाला क्या है, दूसरे वाला है one point zero zero seven two eight, zero zero seven two eight, proton तीन है तो इसमें तीन की गुणा करनी है, आठ तीन चौबीस कैरी दो तीन दूनी छः दो आठ और सात तीन इक्कीस, ऐसे ही आ जाएगा ना, हाँ, और जीरो और तीन एकम तीन, ये आ गया। अब इन दोनों को जोड़ देंगे, तीन पॉइंट जीरो दो एक आठ छः जोड़ दो, आठ चार बारह का दो कैरी एक, आठ छः चौदह एक पंद्रह का पाँच कैरी एक, चार एक पाँच एक छः तीन दो पाँच और पॉइंट जीरो सात, तो ये आ जाएगा सात पॉइंट जीरो पाँच छः। और इसमें से जो ये इसका दे रखा है लिथियम वाले का नाभिक का, ये घटा देंगे, सात पॉइंट जीरो चौदह छत्तीस, सात पॉइंट जीरो एक चार तीन छः, ये वाला क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो देखो बारह में से छः गया छः, और चार चार में तीन गया एक, और छः में से चार गए दो, और पाँच में से एक गया तीन, बाकी तो जीरो। तो जीरो पॉइंट जीरो तीन ये है द्रव्यमान क्षति, डेल्टा एम द्रव्यमान क्षति इतने ए एम यू. तो ये ऊर्जा कितने कितने के बराबर होगा, बराबर जीरो पॉइंट जीरो तीन दो एक छः गुणा नौ सौ इकतीस मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर होगा। तो इसमें नौ सौ इकतीस की गुणा कर लेंगे अब, है ना, नौ सौ इकतीस की गुणा करेंगे तो जीरो पॉइंट जीरो तीन दो एक छः गुणा नौ तीन एक, तो छः कम छः एक दो तीन जीरो पॉइंट वन तो लगाते नहीं, जीरो बाद में लग जाएगा तो गुणा तीन छः अट्ठारह कैरी एक, तीन एकम तीन एक चार और तीन दूनी छः और तीन तीन नौ दो क्रॉस मारो और नौ छः का चौवन, कैरी कितनी है, कैरी है पाँच, तो नौ एकम नौ और पाँच चौदह का चार का कैरी एक, नौ दो अठारह एक उन्नीस का नौ का कैरी एक, नौ तीन सत्ताईस और एक अट्ठाईस, जोड़ देंगे छः आठ और एक नौ तो चार चार आठ दो दस, कैरी एक, छः चार दस चार चौदह का चार का कैरी एक, नौ नौ अठारह एक उन्नीस का नौ का कैरी एक और आठ एक नौ और दो। ओ भाई कहीं गड़बड़ हो गई है, क्योंकि मेरा तो थ्री नाइन आया था शायद, एक बार एक बच्चे का करवाया था ये क्वेश्चन। आंसर आ रहा है इसका thirty nine point two million electron volt, शायद यहाँ पर मल्टीप्लाई में कहीं गड़बड़ है। Three six eighteen carry one three one three one four three two छः सिक्स और three three nine six one two three nine six eight four carry five nine one four carry नौ दो अठारह। हम्म, हम्म। भाई कहीं तो गड़बड़ हो चुकी है। मैं और सुनो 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 भाई, यहाँ देखो बारह में से छः गए छः और पाँच में छः में से चार गए दो, और यहाँ पाँच में से चार तीन एक जाके चार बचेगा, ठीक है ना। ये फोर है, फोर टू वन सिक्स, तो यहाँ पे गड़बड़ है, है ना, फोर टू वन सिक्स है, फोर टू वन सिक्स, ठीक है। तो अब अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे ना तो ये फोर आएगा, फोर, और ये तीन एकम तीन, तीन तीन और तीन दूनी छः और तीन चौके बारह, है ना, ये बारह बन जाएगा यहाँ पे। और नौ दो अठारह एक उन्नीस का नौ का कैरी एक, नौ चौक छत्तीस और एक, ये हो जाएगा सैंतीस, थर्टी सेवन, ठीक है। और ये छः चार दस छः चौदह एक पंद्रह का पाँच का कैरी एक, नौ दो ग्यारह एक बारह का दो का कैरी एक, सात और एक आठ एक नौ और तीन, थ्री नाइन। तो आंसर यही आ रहा है मेरा three nine point two five zero nine six million electron volt. Answer दे रखा है इसमें थर्टी नाइन पॉइंट टू तक है। मैं भी तो कहूँ यार एक बच्चे का शायद आज ही करवाया था ये। हाँ, एक answer thirty nine point two million electron volt. Okay, तो ऐसे ही करना था। मैं देखो दोबारा समझाऊँ अगर किसी के समझ में ना आया हो। देखो जब जो है ये तीन प्रोटॉन, तीन तो प्रोटॉन, ठीक है, और चार न्यूट्रॉन, इनसे जब हीलियम नाभिक बनेगा ना, थ्री एल आई सेवन, ठीक है। तो प्लस कुछ एनर्जी मुक्त होगी, ठीक है। वो एनर्जी मुक्त क्यों होगी? क्योंकि इनका जो सातों का द्रव्यमान है, चार ये और तीन ये, इनका द्रव्यमान और इसका द्रव्यमान कुछ, इसका द्रव्यमान कुछ कम है इनके द्रव्यमान के जोड़ से। वो क्या है, डेल्टा एम द्रव्यमान क्षति जो हमने यहाँ पे निकाल ली थी, ठीक है। यानी उनका द्रव्यमान जोड़ के उनका सातों का द्रव्यमान आ गया था ये, चार न्यूट्रॉन का तीन प्रोटॉन का, और इसका द्रव्यमान है ये लिथियम के नाभिक का, तो ये द्रव्यमान क्षति है। और एक एम यू में इतने मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो इतने की मल्टीप्लाई कर दी हमने इसमें, और ये आंसर आ गया मेरा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। अब दो तीन क्वेश्चन बचे इस सेट के, वो अगले वीडियो में करेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय सिया राम।